तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि JMAIN 2022 के अंदर अगर आपके 70 से 90 के बीच परसेंटाइल आ रहे हैं तो फिर आपके पास कौन-कौन से कॉलेज आपसन में हैं कौन-कौन से ऐसे कॉलेज हैं जहां पे आपको एडमिशन मिल सकता है मैं आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से NIT और TRIPALIT हैं जहां पे अगर 70 से 90 के बीच परसेंटाइल है तो आपको एडमिशन मिल जाएगा अगर आपको NIT या TRIPALIT नहीं मिल पा रहा है या फिर वहां पे आपको आपके मन की ब्रांच नहीं मिल पा रही है तो फिर आप कौन से GFTI में एडमिशन ले सकते हो और अगर GFTI में नहीं लेना एडमिशन तो फिर आपके पास कौन-कौन से State College है जहां पे आपको एडमिशन मिल जाएगा तो ये वीडियो बहुत ही जादा important है बहुत सारी बाते हैं इस वीडियो में बताने के लिए तो ये वीडियो आप स्टार्टिंग से लास्ट तक जरूर देखेगा अगर 70-90 के बीच परसेंटाइल है तो जरूर लास्ट तक देखना क्यूंकि इस वीडियो से आपको एक बहतर आप्शन मिलेगा जिसमें आप एडमिशन ले सकते हो अपने परसेंटाइल पे तो वीडियो अगर लास्ट में पसंद आती है तो आपको दो काम करने है पहला तो आपको वीडियो दोस्तों के साथ सेर कर देना है और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना क्यूंकि सब्सक्राइब करोगे तो काउंसलिंग के टाइ पर्सेंटाइल पे 2,80,000 के आसपास होगी और 90 पर्सेंटाइल पे 95,000 के आसपास होगी और इस पर्सेंटाइल पे अगर आपका होम इस्टेट जम्मु कास्मीर, सिक्किम, कोवा, उडिशा, बेश्ट बेंगौल, पंजाब, चतिजगड, असाम, मनिपुद, मिजोरम, मिघाल है, उत्राकंड, पुडुचीरी या त्रिपुरा है, तो इस पर्सेंटाइल पे आपको आपके इस्टेट का जो भी एनाइटी होगा, वो डीसेंट ब्रांच के साथ मिल पाएगा, एनाइटी के अंदर होम इस्टेट और आउटसाइड इस्टेट का रिजर्वेशन होता है त्रिपलाइटी में आपको आपको आउटसाइड इस्टेट का रिजर्वेशन देखने को मिलेगा, तो एनाइटी के अंदर होम इस्टेट का जो वेनिफिट होता है, वो आपको अगर ये जो स्टेट मैंने बता रखे हैं, इन में से किसी आप स्टेट से हो, तो बहुत ही पढ़िया मिलेगा, अगर आप इन में से बाहर किसी स्टेट से हो, तो फिर आपको 70 से 90 परसेंटाइल पे कुछ ही एनाइटी और ट्रिपलाइटी आपसन में रहते हैं, जो कि आगे वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, तो होम इस्टेट कोटे का वेनिफिट मिले है, जिसके कारण वहाँ पे होम स्टेट का इतना ज़्यादा वेनिफिट नहीं मिल पाता है, तो होपफुली आपको ये बात समझ में आई होगी, अब मैं आपको इस वीडियो के फर्स पार्ट के अंदर लेके जाता हूँ, यानि कौन-कौन से NIT और ट्रिपलाइटी आपक काउंसिंग रैंक है, ये CSAB काउंसिलिंग के लाश्ट राउंड की है, CSAB काउंसिलिंग जो होती है, वो इस्पेसल राउंड काउंसिलिंग होती है, जोसा के बात कंड़क्ट होती है, और ये एक स्पेसल राउंड होता है, तो इसमें जो कट ओफ होती है, वो काफी लोग च यहां पर आपको 2020 और 2021 के cut-off में काफी ज़्यादा gap देखने को मिलेगा, यह gap आने का main reason यह है कि 2021 में colleges में जो seeds हैं वो बढ़ा दी गई थी, जिसका benefit 2021 बैच के बच्चों को मिला और 2022 वाले बच्चों को भी मिलेगा, ठीक है, तो आपके लिए यह एक बहतर positive point है कि seeds आपको मिल सकता है, अगर आपके percentile 90 के एकदम आसपास है तो, अगर स्री नगर में जाओ तो आपके पास NIT स्री नगर में chemical हो गया, civil हो गया and metallurgy and material science यह तीन branches option में है, NIT अगर तला के अंदर आपके पास biotechnology and production यह दो branches option में है, NIT मनीपूर के अंदर आपको civil मिल जाएगा, NIT Nagaland के अंदर आपको civil मिल जाएगा, अवनाचल प्रदेश के अंदर आपको civil और mechanical यह दो branches option में मिलेंगी, अब यहाँ पे जो closing rank लिखी हुई है, वो आप देख सकते हैं, अगर आपके percentile 90 के आसपास हैं, तो आपके पास काफी option है, अब अगर आपके percentile 80 के पास हैं, तो फिर NIT तो आपको नहीं मिलेगा, ठीक है, तो यह totally depend करेगा कि आपके percentile 70 के पास हैं, 80 के पास हैं, के 90 के पास हैं, 90 के पास हैं, तो बहुत से NIT जो option अभी मैंने आपको बताया है, चाहिए वो स्रीनगर हो, अगरतला हो, रायपूर हो, ठीक है, मिजोरम हो, मनीपूर हो, त जवलपूर के अंदर smart manufacturing, तो यह 4 option ही आपके पास IIIT में हैं, ठीक है, तो NIT और IIIT सिर्फ इतने ही options हैं, अगर हम बात करें, कि आपको NIT अगर मिल रहा है, ब्रांच सही नहीं मिल पा रही, तो फिर आप GFTI में admission ले सकते हो, अब बहुत से बच्चे जो वीडियो देख रहे जीन है, GFTI के बारे में knowledge नहीं होगा, आपको पता होगा NIT और ज्यादा knowledge होगा, तो IIIT इसके बारे में पता होगा, तो GFTI जो होते हैं, वो government funded technical institute होते हैं, यह भी government college होते हैं, और जोसा और CSB के अंदर participate करते हैं, तो यहाँ पे अगर हम बात करें, तो आपके पास इस percentile प आस-पास जाता है, बट EC जो है, वो 1,24,000 के आस-पास चला जाता है, ठीक है, Assam University का, Agriculture आप देख सकते हो, यहाँ पे 4,20,408 गया था, ठीक है, GFTI में जो lower branches हैं, उनके cut-off 2021 में बहुत ही जादा ऊपर चले गए थे, तो अगर आपके rank बहुत कम है, JEE में तो भी आपके पा IEP हो गया, and Biotechnology हो गया, GKB हरिद्वार के अंदर CSE हो गया, Double E हो गया, Electrical Engineering, ठीक है, IITR महंदाबाद हो गया, GGU बिलासपूर हो गया, JK अलाहबाद हो गया, NIFFT राची हो गया, Slight लोंगवाल हो गया, तेशपूर उनिवरसिटी हो गई, ठीक है, इसके बाद SMVDU जम्मू ह हो गया, HNV गहरवाल हो गया, पंजाब Engineering College चंडिगड हो गया, यहाँ पे आपको Civil Engineering 65,547 के आसपास close हुई थी, और Metallurian Material Science 1,1354 के आसपास close हुई थी, और यह जो पंजाब Engineering College है, यह NIT के लेवल का College है, ठीक है, जो Top Most NIT है, ठीक है, अलाहबाद हो गया, नाकपूर हो गया, इनसे आप इस College को Compare कर सकते हो, इसके बाद Pondicherry Engineering College के अंदर EC and Mechatronics हो गया, and CU Rajasthan के अंदर EC और Biomedical हो गया, अब अगर आपको GFTIs में अडमिशन नहीं लेना है, क्योंकि इसमें कुछ GFTIs ही हैं, जो की बहतर हैं, जैसे कि BIT में सरह राची हो गया, ITR महंदाबाद हो गया, जैके अलाहबाद हो गया, इसके बाद पंजाब Engineering College चंडिगर हो गया, तो ये SMV due हो गया, तो ये College ये ठीक ठाक है, ठीक है, बाकी बहुत से GFTIs हैं, जहां पर Placement का बहुत प्लेस्मेंट कम होती है, तो बच्चे GFTI में अडमिशन लेने से थोड़ा कतर आते हैं, तो अग आप उन Colleges को NIT से Compare कर सकते हो, जो Mid Range की NIT हैं, जैसे की रायपूर हो गया, जमसेतपूर हो गया, जालंधर हो गया, अगरतला हो गया, तो इन NIT से इन Colleges को आप Definitely Compare कर सकते हो, और ये College टक कर देते हैं, प्रापर, तो आप अपने State Engineering Colleges में भी Admission ले सकते हो, अगर आप मद प्रदेश से हो, तो आप MPDT Counseling करके, MPDT Counseling के Help से, अपने State Engineering College जैसे S.J.S.I.T.S. Indoor, I.T.D.A.V.I.Indoor, J.E.C. J.E.C. जवलपूर, M.I.T.S. Gualier, UIT, R.G.P.B., U.E.C. U.J.N., S.A.T.I. विद्सा, और भी बहुत से Government Engineering College है, वहाँ पे Admission ले सकते हो, Government हो गया, Semi Government हो गया, Self Finance हो गया, Private हो गया, यह सारी Colleges आते हैं, और यह जो College के मैंने नाम लिख रखे हैं, यह काफी बढ़िया लेवल की College हैं, अगर आप उत्तर प्रदेश से हो, तो UPSW की Counseling होती है, UPSW Counseling की Help से, आप HBTU कानपूर में तो इनका खुद का Counseling कंड़क्ट करते हैं, बट UPSW Counseling से IET लखनाओ, के NIT सुल्तानपूर, BIT जहासी और बहुत से राज़की Engineering Colleges हैं, जहां पे Admission ले सकते हो, अगर आप डैली से हो, तो आप Jack Delhi की Counseling करके, जो DT हो गया, NSUT हो गया, IIT Delhi हो गया, यहां पे Admission का देख सकते हो कि, यह जो College होते हैं, यहां पे डैली वाले जो उनको काफी बढ़िया State Quote का Benefit मिलता है, IP University के आप Counseling कर सकते हो, तीके, अगर आप चंडीगर से हो, तो आप Jack चंडीगर की Counseling कर सकते हो, इसी तरह बहुत से State ऐसे हैं, जहां पे आपके पास 70 से 90 percentile में बढ़िया College Option में हैं, आप अपने State का Benefit ले सकते हो, अगर आप State Quote से Counseling करोगे, तो आपको बढ़िया College मिल जाएगा, तो यह जो College में आपको बता रहा हूँ, State Quote से, like SGS, ITS, DAVV, JEC, MITS, HBTU, IET, KNIT, Jack Delhi के अंदर जो College आते हैं, यह College, NIT के Label के College हैं, इनके अगर आप Placement देखोगे, इनका Campus Life देखोगे, तो वो आपको NIT के Label का मिलेगा, ठीक कुछ बच्चे ऐसे होते हैं, जो GFTIs में अडमिशन लेते हैं, लेकिन बहुत से GFTIs ऐसी हैं, कुछ मैंने आपको नाम बताए थे, उनमें Placement बढ़िया है, बाकि जो GFTIs हैं, ठीक है, चाहिए आप GGU बिलासपूर को ले लो, या फिर आप GKV हरिद्वार को ले लो, तो ये जो कॉलेज है ना, और भी है, तेजपूरी उनिवरसिटी, असाम उनिवरसिटी, मिजोरम उनिवरसिटी, वहाँ पे Placement उतनी बढ़िया नहीं हो पाते हैं, उतनी अच्छा Campus Life नहीं मिल पाता है, ठीक है, तो आप अपने State College को ज़्यादा वेटेस दे सकते हो, as compared to GFTI, बाकि अगर आपकी rank low है, तो आप GFTI में भी admission ले सकते हो, closing rank मेंने GFTI की minimum nearest closing rank, जो 90% के आसपास है, वो बता दी, और highest closing rank बता दी, जो की 4,00,000 के आसपास भी closing हुई है GFTI के अंदर, ठीक है, तो आपको admission easily मिल जाएगा, बाकि NIT और IIIT के अंदर 70-90% में आपके पास कुछ जो की मैंने आपको बता दी है, अगर आपका state लग रहा है, जो state मैंने आपको starting में बताए थे, इन में से किसी भी state से हो आप, तो फिर आपकी वारे नियारे है, आपको आपके state का NIT एक decent branch के साथ मिल जाएगा, तो वीडियो अगर आपको पसंद आई हो, तो वीडियो को like जरूर करिएगा, दोस्तों के साथ share करिएगा, और चैनल पर नहीं हो, तो please make sure कि subscribe कर लें, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको पूरी information आपके counselling से related और जैई से related मिलती रहती है, तो subscribe जरूर कर लेना, मिलता हूँ दूसरे वीडियो पर, तब तक के लिए चलता हूँ, दी जै इजदत मुझे, जै हिन